मैं आपके साथ का इस बीच एक बड़ी खबर लखना उसे सामने आ रही है आज काशी के दौरे पर रहेंगे सी एम योगी अदितनाथ बी एचियू में आयो जित होगा सुफलाम कारिक्रम टेंट सिटी की तयारियों का भी करेंगे निरिक्षन बोले बाबा के दर्शन के बाद करेंगे समिक्षा बैठाग इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं काशी के दौरे पर रहेंगे CM योग्य अदितनाथ इस वक्त की बड़ी खबर BHU में आयोजित होगा सुफलाम कारिक्रम टेंट सिटी के तयारियों की भी करेंगे निरिक्षन भोले बाबा के दर्शन के बाद करेंगे समिक्षा बैठक इस वक्त की बड़ी खबर और एहम जानकारी आप तक पहुचा रहे हैं CM योग्य अदितनाथ आज काशी पुर जाएंगे और वहाँ पर भोले बाबा के दर्शन के बाद समिक्षा बैठक करेंगे स्वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं B.H.E.U. में आयोजित होगा सुफलाम कारिक्रम जापर CM योग्य अदितनाथ पहुचेंगे टैंट सिटी की तियारियों का भी निरिक्षन करेंगे स्वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं काशी के दौरे पर रहेंगे CM योग्य अदितनाथ बाबा विश्वनाथ के दर्शन करेंगे और उसके बाद समिक्षा बैठक भी करेंगे बियाचियो में आयोजित होगा सुफलाम कारिक्रम उसमें भी शिर्कत करेंगे टैंट सिटी की तियारियों का भी चायजा लेंगे पड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं काशी के दौरे पर रहेंगे सीएम योगी अधितनाथ बियाइचियों में आयोजित होगा सुफलाम कारिक्रम भोले बाबा के दर्शन के बाद करेंगे समिक्षा परेली में जिला अधिकारी शवा के दिन सफ्क्रम अभ्यान की तियारियों के संबन में स्वास्ते विभाग शिक्षा विभाग ट्राफिक विभाग के साथ बैठकी जिकेशा अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए और साथी सरकारी और प्राइवेट पसों समेत अन्य गारियों के ड्राइवरों के स्वास्थ्य प्रिस्ख्षन के लिए हेल्थ के निर्देश भी दिये और अन्य विभारी परेली से आपको तस्वीरे भी दिखा रहे हैं जिलादी बैठक ली सड़क सुरक्षा मा को लेकर ये बैठक आज़ा गया और विभारी भी इस बैठक बैठक में कई विभाग की अधिकारी भी मौझूद रहे जिनको चिकित्सा अधिकारी को लेकर जरूरी दिशा निर्देश भी दिये गए और साथ ही साथ आपको बता दें कि हेल्थ कैम्प लगाने के निर्देश भी जारी कर दिये गए है इस बीच एक बड़ी खबर लखनव से सामने आ रही है जान लखनव को बनाया गया है उद्योकिक शहर नवाबी शहर के साथ अब उद्योकिक शहर बनेगा लखनव दस जनवरी को डिस्टिक इन्वेस्टमेंट सम्मिट का आयोजन होगा इंद्रा गांधी प्रतिशान में किया जाएगा बड़ा अंदोलन लखनव और बाहर के लोग कर सकेंगे राजधानी में इन्वेस्टमेंट इसकी बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं लखनव को बनाया गया है उद्योकिक शहर नवाबी शहर के साथ अब उद्योकिक शहर बनेगा लखनव दस जनवरी को इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट सम्मिट का आयोजन किया जाएगा आपको बता दे कि इंद्रा गांदी प्रतिष्ठान में किया जाएगा बड़ा आयोजन दस जनवरी को डिस्टिक इन्वेस्टमेंट सम्मिट का आयोजन होगा लकनव और बाहर के लोग कर सकेंगे राजधानी में इंवेस्ट जिलादिकारी सूर्यपाल गंगवार ने शुरू की तयारी बड़ी खबर आप तक पोचवा रहे हैं लकनव को बनाया जाएगा उद्योगिक शहर नवाबी शहर के साथ अब उद्योगिक शहर बनेगा लकनव दस जन्वरी को डिस्टिक इंवेस्टमेंट सम्मिट का अयुजन होगा इंद्रा गानी प्रतिश्चान में किया जाएगा बड़ा अंदोल है उतर परदेश सरकार हमेशा लोगों को अच्छी स्वास्ते सुविधाये दे कर लोगों की जान बचाने का दावा करने का काम करती है लेकिन शाशन के दावों को सिधार्टनगर जिले के जिम्मेवार अधिकारी पैसा कमाने के लिए गलत काम करते हैं ताजा मामला सिधार्ट नगर जिले के गेनवरिया बुजुर्ग का है जहां गेनवरिया बुजुर्ग के धीरज यादव अपनी प्रसव पीडिता पत्नी का इलाज करवाने के लिए डुम्रिया गंज के खीरा मंडी में संचालित जीवन हॉस्पिटल में गए थे जिसको वह महिला को अंद्रूनी दिक्कत आ गई और उसके पेट में उसका बच्चा मर गया महिला की गंबीर हालत देखकर परिवार उसे लाज के लिए आगे ले जाने लगे लेकिन डॉक्टों ने जबरन महिला को अस्पताल में रखकर उसका इलाज किया जिससे दोनों बच्चे और महिला की मौत हो गई अब पिडित परिवार ने नयाय की गोहार लगाई है पहले सही थी उसके बाद में लोग दर्द का सुई लगाए और गुला कोश चड़ा गिये डारिक्ट ली फिर क्या हुआ उसके बाद में उसका यानि दर्द बढ़ने लगा उसके बाद में यह लोग यह चला गया था अपरेशन करके पहले चला गया ता मैं बोला पहले सुरू से ही बोला था कि नहीं अब इदर रखने का ही नहीं जबर्दस्ति किया है क्या आपके साथ यह लोग जबर्दस्ति किया ही कितने पैसे लिये हैं आप से मेरे से लिया यानि दस हेजार एक आठ हेजार एक और दो अठरा सो एक नौजीवन हास्पीटल डुमरिया गंज खेरा मंडी में मेडिया के द्वारा संग्यानित हुआ है कि वहाँ पे आपरेशन के दोरान एक महिला की मिलती हो गई है जो बहुत ही दुख का विशा है और यह भी आरूप लगाया जा रहा है कि वह हास्पीटल गहर पंजिक्रित है संग्यान में आया है इसकी जाज करा करके इसकी कमेटी कठिस करके जाज कराया जाएगा मिलती का कारण क्या है और अब पंजिक्रित के साले है बरेली में पुलिस की जाबाजी वीडियो तेजी से वाईरल हो रहा है आपको बता दे कि मामला भमोरा के सरदार नगर का है जहां एक नशेडी ने अपने ही घर में आग लगा ली आपको बता दे कि अपने आपको जलाने की कोशिश कर रहा था, मामले की जानकारी मिलने पर थाना भमोरा प्रभारी दानवीर सिंग मौके पर पहुँचे, उन्होंने फायर बिगेट को मौके पर बुला लिया, आननफानन में पुलिस ने यूवक को बचाने के लिए घर में घुसने की कोशिश की, तो यूवक ने पुलिस के उपर इट पत्थर फेक्ट ने शुरू कर दिये, जिसके बाद भी अपनी जान की परवा ना करते हुए, पुलिस ने किसी दूसरे की छट पर चड़ कर, बहुत मुश्किल से यूवक को आग से बचाया, पुरे मामले के कि पुलिसी ने वीडियो बना लिया, जो अब तेजी से वाइरल हो रहा है, पुलिस यूवक को आग से बचाती हुई नजर आ रही है, ये वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है, इस बीच एक बड़ी खबर लग्ष्णाउ से सामने आ रही है, जहां भीशन ठंड को लेकर सीम योगी ने निर्देश जारी किये है, बे सहारा को ठंड में ना हो कोई दिक्कत, अफसर रहे सतर्क सडक पर कोई सोता ना दिखे, इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुचा जहां ठंड को लेकर सीम योगी ने निर्देश जारी किये है, बे सहारा को कोई ना हो दिक्कत ऐसा सीम योगी का कहना है, अफसर सतर्क रहे सडक पर कोई भी सोता हुआ ना दिखे, दो लाग छी आसी हजार बे सहारा में बाटे जाएं कंबल, निरंतर कंबल वित्रन कराते जहां ठंड को लेकर सीम योगी ने निर्देश जारी किये हैं, बे सहारा में बाटे जाएं कंबल, निरंतर कंबल का वित्रन कराते रहें, ऐसा सीम योगी का कहना है, बारा हजार से जादा जगाओं पर प्रति दिन जला रहे अलाव अफिसर्ज को निर्देश दिये गए, सतर्क रहें, अफिसर्ज सड़क पर कोई भी सोता हुआ ना दिखे, सीम योगी ने ठंड को लेकर बड़े निर्देश जारी किये हैं बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं, बीशन ठंड को लेकर सीम योगी अधितयनात ने निर्देश जारी किये हैं, बेसाहारों को ठंड में ना हो कोई समस्या, अफिसर्ज रहें सतर्क पर सोता हुआ, कोई भी नज़र ना आए 29,000 जरुतमंदों के लिए रहन बसेरों की विवस्ता की जाए, 12,000 से जादा जगाओं पर प्रति दिन जलती रहे अलाव बड़ी घबर आप तक पहुचा रहे लगनाव से भीशन ठंड को लेकर सीम योग्य अतितानात ने निर्देश जारी किये हैं, बेसाहारा को ठंड में ना कोई हो समस्या, 2,86,000 बेसाहारों में पाटे कंबल, निरंतर कंबल वित्रन का काम चलता रहे, 29,000 जुरत मंदों के लिए रहन बसेरों की विवस्ता की जाए, ओफिसर्ज को ठंड को लेकर निर्देश जारी कर दिये गए हैं, सीम योग्य अतित्यनात ने ठंड को लेकर निर्देश जारी क किये हैं, ओफिसर्ज सतर्क रहे, कोई भी सड़कों पर सोता हुआ नजर ना आए, विसारा लोगों के लिए रहन बसेरों की विवस्ता की जाए, बड़ी खबर और अहम जानकारी आप तक पहुचा रहे हैं, सीम योग्य अतित्यनात ने ठंड को लेकर निर्देश जारी कि हैं, लगाता ठंड का कहर बढ़ता जा रहा है, ऐसे में बैन बसेरों के लिए विवस्ता की जा रही है। यह आपको बता दे कि अस्पतार में पीपीपी मॉडल पार डायलेसिस सेंटर को शुरू हुए, मात्र दस दिन भी नहीं हुए और लापरवाई के चलते यहां आने वाले मरीजों को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है। सिटी स्कैन के लिए भी मरीजों को परशानियों का सामना करना पड़ रहा है। विदोता पूर्ती बादित होने के कारण मरीज वापिस घर लोट गए है। महोबा से आप तक यह तस्वीरे पहुचा रहे हैं जहां अस्पतार प्रशाशन की बड़ी लापरवाही देखने को मिली है। डैलेसिस सेंटर से मायूस होकर मरीज वापिस लोट रहे हैं घर क्योंकि डैलेसिस सेंटर में मशीनیں खराब पड़ी हुए हैं। और सिटी स्कैन की मशीने भी यहाँ लोगों को खासा प्रशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दे कि डायलेसिस सेंटर को शुरू हुए मात्रे 10 दिन भी नहीं हुए और लापरवाई के चलते यहां पर मरीजों को स्वास्थे सुविधाओं का लाब नहीं मिल पा रहा है डायलेसिस सेंटर में ना तो कोई बिजली की विवस्ता की गई है और ना ही कोई जनरेटर की विवस्ता की गई है जिसके लएकर मरीजों को खासा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है करना है हो गया नहीं सुवह से लाइटी नहीं आ रही है बुल रहे हैं लाइट आती है तो बुलते हैं के बुल्टिज नहीं है वो बैठे हैं लागब कितने मरीज इदर से लोट गए काफी लोग लोट गए है मरीज की हालत भी खराब है बहुत गंभी Rhein करशी आपने कहा कि यह उसते हैं किया रही है भी लाइट नहीं है रही है लाइट आरहिए तो बुल्टेज नहीं आ रहे है क्या हुआ कि क्या कर रहे हैं कब से कब आयती कब आय तर आसे में कितनी प impl deciding हो रही हैा भ लोग आज देखेंगे हो रही है, क्या लगता है कि अस्पाल में होना चाहिए जो चल लाइन ठीक है? लाइत होना चाहिए, इन्वाइट होना चाहिए नहीं होपा है डायलेसिस, जो पिशिंटों के आज नहीं होपा हैं, उनको वेट करने के लिए बोला गया है, अगर शाम तक लाइट आती है तो अपन उनका करवाते हैं, और इनकिस नहीं आती है तो उनको कल भी शिफ्ट कर देंगे किस वज़े से नहीं होपा रहे हैं, यह पावर बेगप के वएसे, अब परेशान है यार, यह अस्पताल के पास भी बजट नहीं है, जनरली क्या होता है, पावर बेगप के लिए अस्पताल से जो डीजी रहता है यहांका जनरेटर वहां से ले लिया जाता है, लेकन यहां प पूर्विधायक राम ललित चोदरी को पार्टी की सदस्या दिलाई आपको बता दे कि रोडवेज दित एक नीजी हॉल में आयोचित कारिकरम में राम ललित ने कई कारिकरताओं के साथ सुपा सबा का दामन थामा आपको बता दे कि वे तीन बार सपाक से विधायक रह चुके हैं राश्ट्य अध्यक्ष ओम प्रकाश ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी सौपते हुए पार्टी का राश्ट्य उपाध्यक्ष घोशित किया है ओपी राजभर ने कहा कि लोग सबा का चुनाव गटपंदन के साथ मिलकर लड़ा जाएगा राम ललित के पार्टी में आने से सुबा सपा जिले में आधिक मजबूत होगी कारे करता लोगों के बीच में जाएं और पार्टी की नीतियों का प्रचार प्रसार करें बस्ती से आप तक ये तस्वीरे भी पहुचा रहे हैं जहां राम ललित चोदरी ने सुबा सपा का दामन थाम लिया है तीन बार सपा से विधायक भी रह चुके हैं और राम ललित को राष्टी अउपाध्यक्ष अब भोशित कर दिया गया है भारत जोडो यात्रा चल रही हो जो भी यात्रा निकलती हैं उसके पीछे उसी के बहाने जनता के बीच में जाकर के अपनी पार्टी की बीचार धरा बता के सत्ता को पाने का प्रयास होता है देखे जो हमारा मानना है कि कांग्रेस पहले जनता के बीच में थी तो कांग्रेस की सरकार थी कांग्रेस की सरकार जब बन गई तो जनता से हट गई तो कांग्रेस चली गई फिर उत्तर पदेश में सपा बसपा जनता कांची राम जी आये जनता के बीच में गए सरकार बन गई फिर वो पार्टी हट गई जनता से खतम हो गई पार्टी फिर रोजाबाद में कोट का अदेश लेकर एक विवाइता अपने ससुराल पहुंची जा उसने ससुराल जनों को कोट का अदेश दिखाते हुए घर में जगात देने की मांगी लेकिन ससुराल जनों ने उसे घर में रखने से साफ इनकार कर दिया वे घर का ताला लगाकर फरार हो गए इसके बाद विवाइता ने ससुराल के गेट पर टाट की बोरी पर बैठ कर रात कुचारी आपको बता दे कि विभाईता के मुताबिक कई वर्षों से ससुराल जनों से दहे जो पीडन को लेकर मुकदमा नयायले में चल रहा था जिसके चलते नयायदीश ने आदेश दिया था कि महिला को उसके घर में रहने की अनमती प्रदान की जाए पस्वीरे आप तक फिरोजाबाद से पहुचा रहे हैं जहां कोट का आदेश लेकर एक विभाईता अपने ससुराल पहुची और आपको बता दे कि घर में तालन लगा कर ससुराल वाले इस दोरान फरार हो गए कि सर अमारे देश के हमारा मुकदमा दायरी नहीं कराया था पहले सर अब हमारे आदेश हो गए कोट से वह भी मानने नहीं हो रहा है हमें घर में रहने नहीं देते हैं सर हमारा जो खाना कर्चा बना आज तक नहीं मिला मुझे और मेरा जब से जज्जमेंट होगा तब भी म मैं रहने आई थी सर इनने निकाल दिया फिर मैं दोबारा रहने आई हूं फिर भी इन लोगों ने ताला लगा के उपर बागे मुझे नीचे छोड़के चले गए सर कितने सालों से अपका मुकदमा चल रहा था मेरत मुझे नौ साल होगी सर दो साल पहले मेरा जजमेंट हो ग है असर अब तक पहुंचा रहे हैं फिरोजाबाद से जहां एक विवाईता अपने कोड का आदेश लेकर अपने ससुराल पहुंची और इस दोरान ससुराल वाले गेट पर ताला लगा कर फरार हो गए तस्वीरे भी आप तक पहुंचा रहे हैं फिरोजाबाद से जहां एक विवाईता महिला कोड का आदेश लेकर अपने ससुराल पहुंची आपको बता दे कि इस दोरान ससुराल वाले गेट पर ताला लगा कर फरार हो गए और महिला ने पूरी रात गेट के बाहर बोरी पर बैट कर ही पिताई तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं आपको बता दे कि विवाईता के मताबिक कई वर्षों से उसका ससुराली जनों से दहेज उत्पिडन को लेकर मुकदमा न्यायले में चल रहा था जिसके चलते न्यायले के न्यायधीश ने यादेश जारी किया था कि महिला को उसके घ तस्वीरे भी आप तक पहुचा रहे हैं फिरोजाबाद से कोट का आदेश लेकर विवाईता आपने ससुराल में पहुची जाम घर में उनको ताला लगा हुआ मिला और ससुराल वाले फरार हो गए वहिए उनाव में अमर्शही चंद्रशेकर आजाद की 177 जनती पार तीन दिवसिया बदर का मेला चल रहा है आपको बता दे कि डिप्टी सेम ब्रजिश पाठक बदर का पहुचकर उन्होंने चंद्रशेकर आजाद की प्रतिमा पर माल्यारपन किया जोरान सांस्कृति कार कारिक्रमों बच्चों के गीत और मनमुहक नित्ते के जरिये देशबक्ति और आजादी के काने भी गाये गए और साथ ही आपको बता दे कि उन नाव से आपको यह तस्वीरे दिखा रहे हैं सद्धा सुमन अर्पित करता हूँ आज जिजधन से यहां पर कारिक्रम का आया जी उन हुआ है बड़ी संक्या में उनके अन्वियाई उनको सद्धान जल देने के लिए इकठा हुए हैं प्रतिवर्थ यहां मेला लगता है और हम लोग ऐसे ही इसे प्रतिभात करते रहे है सद्धे आजाज जी ने पूरी दुनिया में भारत माता को आजाद कराने के लिए जो संदेश दिया था आज नौजवान उनको सब इकठा हो करके प्रडाम करते हैं बंदन करते हैं नंदन करते हैं उन्होंने हस्ते हस्ते अपनी प्रालों की आहुती भारत माता के लिए दे फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही आप बने रहे हमारे साथ नमस्कार